बार फिर अपने चैनल vikash gupta classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज साइंस आपके बीच में लाया हूँ, ठीक है ना। बड़ी मेहनत के बाद आपके बीच में साइंस भेज रहा हूँ दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं साइंस की बात। तो आज सबसे पहले मैं विद्युत धारा, सबसे पहले हमारे पास विद्युत धारा का मांग आया तो हमने विचार किया और सोचा कि आपके बीच में पहले हम इलेक्ट्रिक करंट भेजें, vidhut dhara. तो साथियों, सबसे पहले आप एक कुछ बेसिक चीज़ जानिए, है ना। अगर आपको बेसिक नहीं आता है तो आप कितना भी सोचिए कि मैं तैयार कर लूँ, क्योंकि आप जानते हो बेबी को बेस पसंद आ। अगर आपको छोटी-छोटी बेस मजबूत हो गया दोस्तों, तो ये मेरी गारंटी है कि आपको साइंस भी बहुत ही बहुत ही अच्छे से मेंटेन हो जाएगा। और आपको एक एक चीज़ बता दें, साइंस में बहुत कुछ है, आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा। कब मिलेगा दोस्तों? जब आप चाहेंगे। पहले अपने मन में कान-, आप कॉन्सेप्ट बनाइए, हाँ मुझे कॉन्सेप्ट सीखना है। अगर साथियों, अगर आप अपने मन में ये मेंटेनेंस कर लेते हैं कि मुझे साइंस सीखना है, तो मैं आपसे वादा करता हूँ साइंस आप आसानी से सीख सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है साथियों, साइंस आप सीख सकते हैं। तो आज से बेसिक से बेसिक लेवल से ले चलेंगे और high level to high level तक, कोई दिक्कत नहीं है। 10 का वीडियो पहले अब, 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 मतलब आप लोग के बीच में भेजेंगे, उसके बाद 12 का वीडियो आपके बीच में भेजेंगे साथियों। तो हमें बेसिक सीखना है, है ना। सपोज कीजिए कि आज विद्युत धारा की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है साथियों, आखिर में ये है क्या, ये कौन है, ये कब है, क्यों है, कैसे है, ये सारी जानकारी साथियों मुझे लेना है, वो भी टर्म बाई टर्म। तो चलिए दोस्तों सीखते हैं कि आखिर में विद्युत धारा क्या होता है। आप जरा सोचिए, कभी आपने ऐसा दिमाग में विचार किया, आज इस युग में जो हमारी ये 21वीं सदी चल रही है, अगर इस युग में लाइट ना होता तो क्या होता, फैन नहीं होता, पंखा नहीं होता क्या होता, रेलगाड़ी नहीं होता तो क्या होता। आप सोचिए, आप विचार कीजिए, अगर आज हमारे यहाँ, ठीक है ना, ढेर सारे सिस्टम है जो इलेक्ट्रिक से चल रहे हैं, आज हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती, करंट नहीं होता तो क्या होता। तो साथियों चलिए इस पर हम विचार करते हैं, समझते हैं आखिर में ये है क्या। तो दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिएगा कि विद्युत धारा, विद्युत धारा का मतलब होता है साथियों इलेक्ट्रिक करंट, है ना। क्या होता है? Electric current. इसको जानने से पहले हम लोग जानेंगे कि चार्ज क्या है। चार्ज का मतलब होता है आवेश। दोस्तों चार्ज का मतलब क्या होता है? आवेश। आइए हम सीखते हैं कि चार्ज किसे कहते हैं। हम जानते हैं, क्या जानते हैं दोस्तों कि चार्ज, ठीक है ना, हम जानते हैं कि आवेश है ना दोस्तों, आवेश, आवेश का मतलब होता है चार्ज। बोलिए बिल्कुल होता है कि नहीं होता चार्ज। और चार्ज का मतलब होता है साथियों आवेश।
चार्ज क्या है, चार्ज हम कैसे डिफाइन करें, चार्ज हम किसे कहते हैं, आवेश किसे कहते हैं साथियों। तो एक बात हमेशा अपने माइंड में बिठा लीजिए कि आवेश, कूलाम वैज्ञानिक, कूलाम वैज्ञानिक ने किया क्या कि जब बिल्ली की खाल, बिल्ली की खाल लिया और आबनूस का छड़ आपस में रखा और रगड़ा, और रगड़ते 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 जैसे ही नीचे लगाया, छोटे छोटे कण को अपने तरफ अट्रैक्ट कर लिया, ठीक है ना। तो छोटे छोटे कण को अपनी तरफ क्या कर लिया, अट्रैक्ट कर लिया। अरे आपने बचपन में बहुत सारे खेल किए होंगे, बचपन में क्या करते थे, जब पांचवी छठवीं पढ़ते थे क्या करते थे साथियों, आप करते थे एक स्केल उठाते थे, अपने बाल में खूब रगड़ते थे और रगड़ते रगड़ते जैसे ही नीचे लगाते थे तो छोटे छोटे कण को अपने तरफ क्या कर लेता था, अट्रैक्ट कर लेता था। इसी गुण को हम लोग क्या कहते हैं, चार्ज कहते हैं। तो कूलाम ने क्या बताया कि जब कोई पिंड या वस्तु, जब कोई पिंड या वस्तु इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, उसमें एक विशेष प्रकार की गुण आ जाती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, चार्ज कहते हैं। बिल्कुल साथियों, इसे क्या कहेंगे, चार्ज कहेंगे। हमने क्या बताया कि जब कोई पिंड या वस्तु, फिर से बता रहे हैं कि जब कोई पिंड या वस्तु, जब कोई पिंड या वस्तु, जब कोई पिंड या वस्तु इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, त्याग करता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, उसमें एक विशेष प्रकार की गुण आ जाती है, तो साथियों उसे हम लोग क्या कहते हैं, चार्ज कहते हैं, आवेश कहते हैं। ये आवेश कितने होते हैं, दो होते हैं साथियों। कितने होते हैं, दो। एक होता है साथियों धन आवेश, क्या होता है दोस्तों, धन आवेश, और एक होता है दोस्तों ऋण आवेश, आवेश, ठीक ना। एक होता है पॉजिटिव, क्या होता है दोस्तों, पॉजिटिव, और एक होता है दोस्तों निगेटिव, निगेटिव चार्ज, है ना। सपोज कीजिए, मानिए ये सीखना है मुझे कि आवेश चार्ज क्या है। अभी मैंने आपको बताया कि विद्युत धारा पढ़ने के लिए, इलेक्ट्रिक करंट पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि चार्ज क्या है और आवेश क्या है। तो साथियों हमने आपको क्या बताया कि जब कोई पिंड या वस्तु इलेक्ट्रॉन को त्याग कर दे या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर दे, हमने क्या बताया, हमारे पास कोई भी एनीवन कोई भी पिंड या वस्तु हो, अगर ये इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, उसमें एक विशेष प्रकार की गुण आ जाती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, चार्ज या आवेश कहते हैं दोस्तों। तो हमने क्या आपको समझाया, ये दो होते हैं, एक होता है धन आवेश, एक होता है ऋण आवेश, ठीक ना। Charge there are two types, first positive, second negative. एक होता है धनात्मक, एक होता है ऋणात्मक, है ना साथियों। तो आपको कुछ चीज सीखना पड़ेगा, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज, आवेश के गुण कैसे सीखना पड़ेगा साथियों, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको हमेशा याद रखना है कि अगर, ठीक है ना, क्या देखना है कि अगर प्लस और प्लस चार्ज हो, है ना, तो अगर प्लस प्लस चार्ज होते हैं, ये फर्स्ट नंबर नोट पॉइंट आपको बता रहे हैं, अगर प्लस प्लस चार्ज होते हैं साथियों तो इनके बीच में क्या होता है, प्रतिकर्षण हो जाता है। क्या होता है दोस्तों, प्रतिकर्षण होता है। लेकिन अगर इनके बीच में क्या हो, ये माइनस माइनस चार्ज हो जाए तो इनके बीच में क्या हो जाएगा, प्रतिकर्षण ही होगा। बोलिए दोस्तों क्या होगा, प्रतिकर्षण ही होगा। लेकिन अगर एक चार्ज प्लस एक माइनस हो तो इनके बीच में क्या हो जाएगा दोस्तों, आकर्षण हो जाएगा। लेकिन अगर इनके बीच में एक माइनस और एक प्लस हो तो भी इनके बीच में क्या होगा, आकर्षण। ये सब सिस्टम से मैंने क्या सीखा दोस्तों, ये सारे सिस्टम से मैंने ये सीखा कि जब चार्ज या आवेश समान हो, कैसे हो, समान सेम हो, पॉजिटिव पॉजिटिव हो, उनके बीच में क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है, ठीक है ना। अगर निगेटिव भी होता है, दोनों निगेटिव हो तो उनके बीच में भी प्रतिकर्षण होता है। लेकिन अगर एक प्लस हो एक माइनस हो तो उनके बीच में क्या होगा, आकर्षण होगा, आकर्षण आकर्षण, और एक माइनस एक प्लस, आकर्षण प्लस माइनस आकर्षण माइनस प्लस आकर्षण प्लस माइनस आकर्षण। लेकिन दोस्तों अगर दोनों प्लस हो तो प्रतिकर्षण, दोनों माइनस हो तो प्रतिकर्षण। आप ये दिमाग में रखेंगे कि जब आवेश समान होता है तो उनके बीच में क्या होता है, क्या होता है दोस्तों, प्रतिकर्षण होता है। लेकिन अगर चार्ज या आवेश समान हो तो वो प्रतिकर्षण होगा, लेकिन असमान होने पर क्या करते हैं, वो आकर्षित होते हैं। सपोज कीजिए आप बैटरी देखे होंगे, जब दोस्तों आप बैटरी देखते हैं तो बैटरी में आपने क्या देखा होगा कि बैटरी आपके पास होगा जिसमें एक धन ध्रुव होता है, एक ऋण होता है, एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है। दोस्तों आपने अच्छे से देखा होगा। तो फिलहाल उसको हम अगले टॉपिक में बात करेंगे, बहुत ही गजब ट्रिक्स उसको पढ़ेंगे ताकि कभी कंफ्यूजन ना हो, कौन सा एनोड होता है कौन सा कैथोड होता है उसको हम पढ़ेंगे आगे टर्म में। तो हमने आपको यही समझाया सबसे पहले कि बैटरी है तो उसमें एक धन एक ऋण होता है, या तो ऋण या तो धन। लेकिन ऐसा कभी नहीं होता कि दोनों पॉजिटिव हो या दोनों निगेटिव हो। ऐसे अगर कभी-कभी अगर ऐसे सिस्टम आवे तो आप समझ लीजिए उसमें प्रतिकर्षण होगा, उसमें कभी भी आकर्षण होने वाला नहीं है। तो चलिए साथियों आगे बात करते हैं। तो हमने चार्ज के बारे में सीखा, ठीक है ना, तो चार्ज हमने सीखा। आइए आज हम आगे बात करते हैं अपने बात पर। अब साथियों इसके बाद आपको एक चीज सीखना पड़ेगा, वो है क्या, चलिए हम आपको बताते हैं। आपको कुछ चीज ये सीखना पड़ेगा दोस्तों कि vidhut dhara पढ़ रहे हैं तो vidhut dhara को पढ़ने के लिए आपको एक बेसिक चीज ये देखना पड़ेगा कि एक होता है चालक, बिल्कुल बताइए चालक का मतलब होता है कंडक्टर, एक होता है अचालक, बोलिए दोस्तों क्या होता है, अचालक, और एक होता है दोस्तों अर्ध अर्ध चालक, बताइए होता है कि नहीं होता है। एक होता है कंडक्टर, एक होता है नॉन कंडक्टर इंसुलेटर, एक होता है सेमी कंडक्टर, है ना। इन ये जो अर्धचालक आप देख रहे हैं सेमी कंडक्टर, ये क्लास ट्वेल्व में पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना। जैसे ट्रांजिस्टर पढ़ाया जाता है, ट्रांजिस्टर होता है, ट्रांजिस्टर कितने प्रकार के होते हैं, दो होता है ना, एक होता है बीजेटी, एक होता है फेट, ठीक है ना। तो बीजेटी जो होता है बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, ये दो प्रकार के होते हैं दोस्तों। एक तो होता है ना पीएनपी एनपीएन ट्रांजिस्टर, ये तो आपको इंटर में पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है ना। लेकिन अभी हम बेसिक बात करें तो सीरियल नंबर से चलेंगे तो ढेर सारी जानकारी हमें मिल जाएगा। तो हमने आपको क्या बताया कि एक होता है कंडक्टर, एक होता है चालक, एक होता है अचालक, एक होता है अर्धचालक। इंग्लिश में कहें तो ये कंडक्टर, नॉन कंडक्टर और इंसुलेटर या इंसुलेटर भी हम कह सकते हैं, इसे हम लोग कहते हैं सेमी कंडक्टर। तो साथियों एक बात हमेशा रखिएगा याद, क्या कि कंडक्टर क्या है, है ना। Flow the current one point to another point. हमारे कहने का मतलब यह है कि कंसीडर कीजिए कि हमारे पास ये कोई तार है, वायर। सपोज कीजिए मैंने यहां कोई करंट दिया, जैसे मैंने यहां करंट दिया, ये पॉइंट अगर कंसीडर हमने किया कि ये ए है और ये पॉइंट हमारे पास बी है, सपोज कीजिए अगर मैं करंट यहां दिया दोस्तों और मैंने अगर यहां करंट ए पे दिया तो ये करंट अगर बी के पास पहुंच जाता है, is called conductor, ये चालक होगा। जब हमने यहां करंट दिया, यहां पहुंच गया तो ये कंडक्टर होगा, और ऐसा अगर नहीं होता है तो क्या हो जाएगा, अचालक। थोड़ा बहुत जाता है तो क्या हो जाएगा, सेमी कंडक्टर, अर्धचालक कहलाएगा, बिल्कुल। अब साथियों आपको एक चीज ये भी सीखना पड़ेगा, क्या कि सपोज कीजिए, मान लीजिए मेरे पास दिस इज कंडक्टर, सपोज कीजिए ये कंडक्टर है, अच्छा कंडक्टर छोड़ दीजिए, एनीथिंग, मेरे पास कोई भी वस्तु है, मैंने इस पर करंट दिया, सपोज कीजिए मैंने इस पर करंट दिया और जैसे इस पर मैंने करंट दिया दोस्तों, करंट यहां देते ही यहां पहुंच गया, तो this is current flow the current one point to another point. अगर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक धारा बह जाती है तो इज कॉल्ड कंडक्टर, यही क्या कहलाता है, चालक कहलाता है। लेकिन करंट मैंने दिया पर यहां करंट नहीं पहुंचा, ऐसा सिचुएशन अगर आ जावे तो आप ये समझ लीजिएगा कि ये क्या होगा, नॉन कंडक्टर। थोड़ा बहुत अगर मान लीजिए सिस्टम कर रहा है तो आप समझ लो कि अर्धचालक होता है। कभी-कभी नीम के पेड़ में या हरे पेड़ में करंट लग जाता है तो सेमी कंडक्टर का कार्य कर रहा है, होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं कि डारा बांध लेते हैं, कोई पेड़ है, पेड़ से डारा लगा लिए तो उसमें करंट आया तो डारा में भी आ गया तो प्रॉब्लम देने लगता है, तो वो अर्धचालक का कार्य करने लगता है, है ना। तो साथियों ये चीज मैंने सीखा। अब हमको ये देखना है, सपोज कीजिए कि मेरे पास दिस इज कंडक्टर, ये कोई कंडक्टर या चालक है। आपने कभी सोचा ये कंडक्टर या चालक है, इसमें बहता क्या है? करंट का मतलब क्या है, करंट क्या बह रहा है इसमें? अरे कोई आपसे पूछे क्या बह रहा है तो आप क्या जवाब देंगे? कहेंगे करंट बह रहा है। करंट में क्या होता है बताइए ना? इलेक्ट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन बहेगा, फ्लो करेगा इलेक्ट्रॉन। दोस्तों क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा। लेकिन आपको बता दें कि जब तक कंडक्टर या चालक में हम धारा नहीं देते हैं तो इलेक्ट्रॉन होता है। यस सर, बिल्कुल। अगर कंडक्टर या चालक है तो उसमें इलेक्ट्रॉन होगा, अगर कंडक्टर नहीं है उसमें इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। एक क्वेश्चन और भी बनता है आपसे, कोई पूछ सकता है कि भैया हमारे पास कोई लकड़ी, सूखी लकड़ी का मान लीजिए हमारे पास मेज है, बिल्कुल हमारे पास सूखी लकड़ी का कोई मेज है, अब उस पर हम करंट देते हैं तो नहीं बहता, नहीं बहता। क्यों नहीं बहता? तो आप कहोगे अरे भैया वो नॉन कंडक्टर है, नॉन कंडक्टर इंसुलेटर है, अर्थात अचालक है। पर ऐसा क्यों होता है? क्यों उसको अचालक में रखा गया? उसको अचालक में इसलिए रखा गया क्योंकि उसमें जो करंट होता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक नहीं बह पाता। अरे क्यों रखा गया, क्यों उसको अचालक में रखा गया? इसलिए रखा गया साथियों क्योंकि उसमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। लेकिन अगर मेरे पास कोई लोहा हो, ठीक है ना, कोई कंडक्टर लोहा हो, तो लोहा में अगर मैं करंट एक तरफ, आयरन में एक तरफ से अगर करंट फ्लो कराऊं तो दूसरे, दूसरे सिरे से क्या करने लगता है, बहने लगता है। तो आपने कभी विचार किया ऐसा क्या है, ऐसा क्या हो रहा है? कभी आप विचार सोचो ऐसा क्या हो रहा है इसमें, आप इसको विचार करो माइंड में, ऐसा क्या हो रहा है कि मैंने करंट यहां दिया यहां निकल रहा है, ऐसा क्या हो रहा है? आप सोचो उसमें क्यों? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन है। जब इसमें इलेक्ट्रॉन है, इसी कारण जब आप इसमें करंट देते हैं तो ये करंट वन पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक क्या करने लगता है, बहने लगता है। लेकिन बात ये करना है दोस्तों कि जब चूंकि कंडक्टर है, चालक है, तार है, धारा देंगे तो धारा बहेगा, लेकिन एक सिचुएशन कब, जब हम जब हम इसमें करंट नहीं देते तब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन तो होगा दोस्तों, क्योंकि अगर कंडक्टर है, चालक है तो इलेक्ट्रॉन होगा, और नॉन कंडक्टर है तो इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। लेकिन मामला मेरा क्या है, मेरा सिचुएशन ये आ रहा है कि अगर ये कोई कंडक्टर या चालक है, सपोज कीजिए ये क्या है, कोई कंडक्टर या चालक है, है ना, लेकिन अगर इसमें मैं इसमें क्या कर रहा हूं, करंट नहीं दे रहा हूं, तो क्या होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन होता है दोस्तों, वेरी गुड, इलेक्ट्रॉन इसमें होंगे, कोई कह नहीं सकता, इलेक्ट्रॉन होगा। लेकिन साथियों एक बात हमेशा आप याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन 100% होगा, लेकिन साथियों जब तक आप करंट नहीं देते हैं, कंडक्टर या चालक में क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉन आपस में जिग जैग मोशन करते रहते हैं, आपस में आते जाते रहते हैं। कब? जब तक आप करंट नहीं देते हैं तब तक। लेकिन साथियों एक बात हमेशा याद रखिएगा, जैसे ही आप इसमें करंट देंगे, जैसे ही आप इसमें करंट देंगे साथियों, जैसे ही इसमें करंट देंगे, ये करंट करेगा क्या, जैसे फ्लो होना शुरू करेगा, ये इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में चलायमान होकर एक ही दिशा में बहने लगते हैं। मैंने क्या बताया था कि कंडक्टर या चालक में जब तक हम लोग जब तक हम लोग जब तक हम लोग करंट नहीं देते हैं तो कंडक्टर या चालक में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो जिगजैग मोशन करते रहते हैं, इधर उधर उधर आते जाते रहते हैं। लेकिन जैसे ही हम इसमें करंट फ्लो कराते हैं दोस्तों, ये इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में क्या करने लगता है, बहने लगता है। तो हमने ये चीज सीखा। तो चलिए अब बात करते हैं अपने टॉपिक पर कि विद्युत धारा अर्थात इलेक्ट्रिक करंट क्या है। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं, चलिए देखते हैं अब क्या करेंगे। ये चीज तो हम सीख लिए। अब दोस्तों एक बात आप हमेशा ध्यान सुनिएगा, क्या ये तो हमने देखा, सपोज कीजिए ये हमने देख लिया कि विद्युत धारा के बारे में ये चीज सीखा।
अब जानेंगे कि विद्युत धारा इलेक्ट्रिक करंट है क्या। सपोज आप तो जानते हो कि इलेक्ट्रिक करंट विद्युत धारा को हम लोग किसको किसे दिखाते हैं, आई से, इसी से दिखाते हैं बिल्कुल, लेकिन किसे कहते हैं तो आइए हम जानते हैं विद्युत धारा क्या है, करंट विद्युत इलेक्ट्रिक करंट किसे कहते हैं, आइए हम जानते हैं इसको, इसको कैसे दिमाग में डिफिनेशन को याद करें। तो साथियों एक बात सोचिए पहले, सपोज कीजिए कि आपके पास ये कोई मोबाइल है, मान लीजिए, मानिए साइंस में मान कर चले, ठीक है ना, तो ये हमारा क्या है, मोबाइल है, और हमारे पास यहाँ कोई बोर्ड है बिल्कुल, और हमारे पास यहाँ कोई बटन है बिल्कुल, और मैंने यहाँ क्या व्यवस्था की है, स्विच का, और मैंने इसमें क्या लगा दिया, सपोज करिए चार्जिंग लगा दिया, और चार्जिंग का बटन इसमें क्लिक कर दिया। आप सोचो, क्या सोचो, मेरे पास ये कोई मोबाइल है, मेरे पास मोबाइल है साथियों, और हमारे पास ये कोई चार्जिंग है, बोर्ड का कोई क्या है, चार्जिंग है, और चार्जिंग है यहाँ क्या है, बटन है, और जैसे ही मैंने बटन को दबाया तो ये क्या हो रहा है, चार्ज हो रहा है दोस्तों। क्या हो रहा है, चार्ज। जरा हिंदी में बदल दो, आवेश हो रहा है। क्या हो रहा है दोस्तों, आवेश हो रहा है। जरा सोच लो, आप अच्छे से समझ लो, क्या हो रहा है, आवेशित हो रहा है, चार्ज हो रहा है, आवेशित हो रहा है। अभी घर में कह दो हमारी मोबाइल, हमारी मोबाइल चार्ज हो रही है तो समझ जाएंगे हाँ भैया चार्ज हो रही है। कह दो आवेशित हो रही है तो नहीं समझ पाएंगे, लेकिन समझो चार्ज का मतलब क्या होता है, आवेश। मैंने क्या बताया, हमारे पास ये कोई मोबाइल है, अब हमारे पास जब कोई मोबाइल है साथियों, और हमारे पास ये कोई क्या है बोर्ड, अब मैंने बटन लगा दिया और हमारे पास ये चार्जिंग है, और जैसे मैंने इसका स्विच इसमें क्या किया, प्लग को लगाया, इसमें जैसे ही टच कराया और जैसे बटन को प्रेस किया, दबाया, ऐसे इसमें करंट फ्लो करने लगा, ये हमारी क्या होने लगी, चार्जिंग होने लगी, चार्ज होने लगी, आवेशित होने लगी। इसका मतलब क्या है, किसी भी, है ना, किसी भी निकाय को, किसी भी सिस्टम को, किसी भी सिस्टम को अगर हम चार्ज कर रहे हैं, आवेशित कर रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं, तो ये तो तुरंत चार्ज होगा नहीं। हमने आपको क्या बताया, हमारे पास कोई मोबाइल है और हमारे पास ये कोई बोर्ड है, और हमने क्या किया, यहाँ बटन लगा दिया और मैंने यहाँ चार्जर को लगा दिया, ये चार्जिंग हो रहा है, चार्ज हो रहा है, आवेशित हो रहा है साथियों, ये तुरंत नहीं होगा, ये आधा घंटा भी लग सकता है, एक घंटा भी लग सकता है, दो घंटा भी लग सकता है। इसका मतलब साथियों क्या है कि किसी निकाय या सिस्टम को, ठीक है ना, हमारे मोबाइल को आवेशित करने, चार्ज करने, आवेशित करने, चार्ज करने, आवेशित करने, चार्ज करने में लगा समय, लगा समय, लगा समय क्या कहलाएगा दोस्तों, विद्युत धारा कहलाता है। बिल्कुल क्या कहला, क्या कहलाएगा साथियों, विद्युत धारा कहलाएगा। हमने क्या बताया कि हमारे पास ये कोई सिस्टम है, हमारे पास कोई बोर्ड है, मैंने क्या किया, मैंने तुरंत यहाँ चार्जिंग लगाया, बटन को क्लिक किया, साथियों मेरी मोबाइल चार्ज हो रही है, हमारी मोबाइल चार्ज हो रही है, चार्ज हो रही है तो समय लगेगा, बिल्कुल लगेगा, समय लगेगा। तो किसी भी निकाय को, किसी भी सिस्टम को चार्ज करने में लगा समय विद्युत धारा कहलाता है, या आप कह सकते हैं कि आवेश प्रवाह, आवेश प्रवाह, आवेश प्रवाह, आवेश प्रवाह की समय दर को विद्युत धारा कहा जाता है। आवेश प्रवाह की समय दर को विद्युत धारा कहा जाता है। आवेश प्रवाह की समय दर को विद्युत धारा कहा जाता है। आवेश प्रवाह, बिल्कुल ध्यान रखिए, आवेश प्रवाह करेंगे, समय लग रहा है तो आवेश प्रवाह की समय दर को हम लोग विद्युत धारा कहते हैं। तो साथियों ये चीज हमने सीखा। तो चलिए और कुछ सीखते हैं फटाफट फटाफट, टॉपिक बाई टॉपिक, ठीक ना। आप जानते हैं क्या दोस्तों, अब एक बात आपको हमेशा याद रखना है, क्या, चलिए अब ये समझते हैं कि विद्युत धारा है ना, विद्युत धारा बराबर क्या होता है, विद्युत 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 धारा बराबर होता है साथियों, क्या होता है ना, आवेश बटा आवेश, आवेश बटा समय। बताइए होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है साथियों। और हम लोग विद्युत धारा को किससे दिखाते हैं, आई से, I equal to आवेश को Q से, समय को T से, या इसको स्मॉल से भी दिखा सकते हैं, इसको भी स्मॉल से दिखा सकते हैं। तो I equal to Q by क्या हो जाएगा दोस्तों, T हो जाएगा। अगर हम इसकी यूनिट की बात करें मात्रक का, है ना, मात्रक का दोस्तों बात करें तो क्या हो जाएगा, याद रखिएगा आवेश का मात्रक, आवेश का मात्रक क्या होता है दोस्तों, कूलाम होता है, और समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड होता है। इसको हम लिख सकते हैं कूलाम इंटू ये सेकंड ऊपर जाएगा सेकंड इनवर्स, यह एक एम्पियर के बराबर होता है। जब किसी सिस्टम या निकाय में, जब किसी सिस्टम या निकाय में एक सेकंड में एक कूलाम, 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 एक सेकंड में एक, एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित किया जाता है तो वह एक एम्पियर के बराबर होता है साथियों। बिल्कुल यही मैंने आपको बताया। तो हमने विद्युत धारा के बारे में सीखा। तो चलिए फटाफट आज और भी टॉपिक पढ़ लेते हैं। चलिए इसके बाद जस्ट हम लोग बात करेंगे विभवांतर। चलिए दोस्तों देखते हैं विभवांतर क्या है, है ना। तो दोस्तों चलिए विभवांतर की बात कर लें। तो अगर हम बात कर लें विभवांतर, है ना, विभवांतर क्या बात कर लेते हैं, विभवांतर। तो विभवांतर क्या है पहले ये सीख लीजिए। सपोज कीजिए, मानिए कि मेरे पास ये कोई ट्रांसफार्मर है, है ना, और यहाँ भी कोई क्या है दोस्तों, ट्रांसफार्मर है, है ना। अब देखिए जरा, ये ट्रांसफार्मर, ये ट्रांसफार्मर, सपोज कि इसका नाम ए रख दे रहा हूं, इसका बी। लेकिन एक बात आपको बता दें क्या, कि जैसे बहुत से बुक में भी आप पढ़े होंगे, वहाँ लिखा रहता है कि विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं, लेकिन आप तो रट लोगे लेकिन उसका मैटर समझ में नहीं आ रहा है, तो समझने के लिए आपको कुछ चीज़ सीखना पड़ेगा। क्या दोस्तों कि ये मान लीजिए ए पॉइंट है और ये क्या है, बी, है ना। ये हमारे पास कोई ट्रांसफार्मर है, ये भी कोई ट्रांसफार्मर है। अब यहां से मैं धारा प्रवाहित किया हूं, बोलिए मैं यहां से क्या प्रवाहित किया हूं, धारा, ठीक है ना। किसी एक सिस्टम से, है ना, किसी एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक, किसी एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक धारा प्रवाहित करने में जो कार्य हम करते हैं, आवेश प्रवाहित करने में जो कार्य करते हैं, जो काम करना पड़ता है, वही हमारा क्या कहलाता है, विभवांतर। मान लीजिए अगर मैं कह दूं, सपोज कीजिए कि मैं ए ए है, ये क्या है, बी। ए का नाम मैं रख लेता हूँ मान लीजिए अमन, अगर मैं इसका नाम रख दिया अमन, और बी, बी, बी का नाम मैं कुछ रख देता हूँ, चलिए मान लेता हूँ ब्रिजेश, ठीक है ना, इसका नाम मैंने रख दिया ब्रिजेश। तो अब इसका हम इस तरह से भी याद कर सकते हैं, कैसे कि अमन, अमन के यहाँ से, ठीक है ना, ब्रिजेश के यहाँ तक धारा प्रवाहित या आवेश प्रवाहित करने में जो हम कार्य करते हैं वही हमारा क्या कहलाता है, विभवांतर कहलाता है साथियों। तो आप ये सीख गए होंगे कि अगर धारा यहाँ से यहाँ तक जा रही है तो इनके बीच में जो हम काम करते हैं वही हमारा क्या कहलाता है, पोटेंशियल डिफरेंस, अर्थात विभवांतर कहलाता है। तो दोस्तों ये चीज़ हमने सीखा। तो चलिए और भी सारी चीज़ें हैं आपको सीखने के लिए, वो भी हम लोग टर्म बाय टर्म सीखेंगे, ठीक है ना।